ये यूनिवर्सिटी अच्छी है कि नहीं, यहाँ पे जो कोर्स है वो अच्छा है कि नहीं, इस यूनिवर्सिटी के पास अकोमोडेशंस कितनी होंगी, इस सिटी में Part-time jobs कितनी है, या फिर कोई भी यूनिवर्सिटी रिलेटेड स्पेसिफिक डाउट या कोर्स रिलेटेड स्पेसिफिक डाउट अगर आप मुझसे पूछते हो तो मुझे उसके बारे में नहीं पता होगा अगर मैं खुद उस यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ा हूँ। इनफैक्ट अगर आप ये क्वेश्चन किसी और यूट्यूबर से भी पूछते हो तो उसको भी नहीं पता होगा, एंड इनफैक्ट किसी और study abroad एजेंट से भी पूछते हो तो उनको नहीं पता होगा, बिकॉज उन लोगों ने ये सब चीज़ें एक्सपीरियंस नहीं करी। ठीक है, किसी भी यूनिवर्सिटी में जो स्टूडेंट्स पढ़ते हैं उनके पॉजिटिव एक्सपीरियंसेस भी हो सकते हैं, नेगेटिव एक्सपीरियंसेस भी हो सकते हैं। अगर कोई यूनिवर्सिटी अच्छी होती तो उसमें सारे स्टूडेंट्स खुश होते हैं, अगर कोई यूनिवर्सिटी अच्छी नहीं होती तो सारे स्टूडेंट्स दुखी होते, बट ऐसा नहीं होता। ठीक है, हर यूनिवर्सिटी में आपको खुश स्टूडेंट्स भी मिलेंगे एंड कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी मिलेंगे जो अपनी यूनिवर्सिटी एक्सपीरियंस से सेटिस्फाइड नहीं थे। ठीक है, तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ से आपको जो भी आपके क्वेश्चंस हैं उनके ऑनेस्ट एंड जेन्युइन आंसर्स मिल सकते हैं, ताकि आप अपना डिसीजन ले पाओ कि आपको यूके में आके पढ़ना चाहिए कि नहीं, या फिर और भी किसी कंट्री में आपको जाके बाहर पढ़ना चाहिए कि नहीं। बट उससे पहले I just want to let you know that I am Ritwik and I am running this channel Dream UK, जहाँ पे मैं प्रॉस्पेक्टिव स्टूडेंट्स जो यूके में आके पढ़ना चाहते हैं उनके लिए बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाता हूँ, अपनी जर्नी उन सभी के साथ शेयर करता हूँ ताकि स्टूडेंट्स की खुद की जर्नी यहाँ के लिए स्मूथ हो जाए। एंड जो भी स्टूडेंट्स करेंटली यहाँ पर हैं उनके लिए भी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाता हूँ। तो अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है, please subscribe to my channel. And I am also available on Instagram and LinkedIn. आप मुझे वहाँ पर जाके फॉलो कर सकते हैं। जो मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में अच्छे से मेंशन करे गए हैं, तो वहाँ पे जाओ। And you can also become a member of this channel, जहाँ पे आप मेरे साथ one on one call schedule कर सकते हैं एंड फिर members only bi weekly calls में लाइव क्यू एन ए में पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको मेरे चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन करना पड़ेगा। बट आज की वीडियो में आ, मैं आपको एक प्लेटफॉर्म के बारे में बताऊंगा, Unibuddy. सो Unibuddy एक ऐसी प्लेटफॉर्म है जहां पे हर यूनिवर्सिटी यूके में जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं ज़्यादातर, वहाँ के आप करंट स्टूडेंट से आप चैट कर सकते हो। उनका रिस्पांस आपको अराउंड 24 आवर्स के अंदर अंदर आ जाएगा। एंड ये जो स्टूडेंट्स होते हैं स्पेसिफिक स्कूल से होते हैं, कोर्सेज से होते हैं, तो आपके हिसाब से जो आपका कोर्स है, जो आपका स्कूल है, बिजनेस स्कूल है और कोई स्कूल है, उसके हिसाब से आप एक स्पेसिफिक स्टूडेंट से बात कर सकते हैं एंड जो भी आपके डाउट्स हैं आप उनसे पूछ सकते हैं। ठीक है, एंड ये सर्विस फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके आपको कोई भी पैसे नहीं देने हैं। So instead of you know talking to your agent जो किसी भी यूनिवर्सिटी की तारीफ़ कर सकते हैं, या फिर कोई यूट्यूबर जिसने उस यूनिवर्सिटी में पढ़ाई नहीं करी है, कभी गया नहीं है, कभी उस कोर्स के बारे में बात नहीं करी किसी से, ठीक है, उनसे बात करने से बहुत बहुत बेटर है कि आप किसी फॉर्मर स्टूडेंट्स से बात करो जो कि LinkedIn पर हो, या फिर किसी करंट स्टूडेंट से बात करो जो कि Unibuddy पे हो। LinkedIn पे क्या सीन है, आप सर्च करोगे स्टूडेंट्स को, कुछ स्टूडेंट्स रिप्लाई करेंगे, कुछ स्टूडेंट्स रिप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि उनके पास उतना टाइम नहीं होता या फिर उनके पास और काम है। बट Unibuddy पे जो स्टूडेंट्स हैं उनका कमिटमेंट है, उनको इसी चीज़ के लिए शॉर्टलिस्ट करा गया है कि वो आपके क्वेश्चंस आंसर करें। In fact I am also student ambassador on Unibuddy and I represent University of Edinburgh Business School में जो एमएससी Marketing जो कोर्स है उसको मैं रिप्रेजेंट करता हूँ, और मेरे साथ uh, शायद दो स्टूडेंट्स और हैं मेरी क्लास से। तो ऐसे करके हम जैसे स्टूडेंट्स आप सभी को हमारे खुद के जो ऑनेस्ट एक्सपीरियंसेस होते हैं, रियल एक्सपीरियंसेस होते हैं, वो आप सभी के साथ शेयर करते हैं। यूनिवर्सिटीज़ हमें कोई स्क्रिप्ट प्रोवाइड नहीं करती हैं जिसके बेसिस पे हम आपको आंसर देते हैं। आप कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो और उसका हम हमारे नॉलेज के हिसाब से जो आंसर होगा वो आपको देंगे, और अगर हमें किसी चीज़ का पता नहीं होगा तो आपको सही कॉन्टैक्ट पे साइन पोस्ट कर देंगे कि आप वहाँ पे जाके बात करो, ये ईमेल आईडी है, ये लिंक है, यहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, ठीक है। तो ये सब करने से जो प्रॉस्पेक्टिव स्टूडेंट्स हैं उनको बहुत सारी नॉलेज मिलती है एंड उनका जो अंडरस्टैंडिंग लेवल होता है वो इंक्रीज़ हो जाता है एंड उनको ज़्यादा क्लैरिटी भी मिलती है कि उनको बाहर आके पढ़ना चाहिए कि नहीं। एंड सबसे अच्छी बात Unibuddy की ये है कि आपको यहाँ पे लो रैंक्ड यूनिवर्सिटी से लेके टॉप रैंक्ड यूनिवर्सिटी तक सारी यूनिवर्सिटीज़ मिल जाएंगी ज़्यादातर। आपको क्या करना है, Unibuddy की वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पे कंट्री का फ़िल्टर डालना है एंड यूनिवर्सिटीज़ के नेम आ जाएंगे। किसी यूनिवर्सिटी पे क्लिक करो एंड वहाँ पे उनके स्टूडेंट्स की लिस्ट आ जाएगी जहाँ पे आप उनसे सीधा बात कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मेरी स्क्रीन पे आपको आम, ये Unibuddy की स्क्रीन दिख रही होगी। मैंने यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम का फिल्टर लगाया तो आपको यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ वॉरविक भी दिख रही है जो कि one of the top universities है यूके में। लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स भी दिख रहा है, यूनिवर्सिटी ऑफ ग्लासगो भी है, यूनिवर्सिटी ऑफ लीड्स भी है एंड नीचे आप और भी सारी यूनिवर्सिटीज़ देख सकते हो, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो बस फर्स्ट पेज पे जो रिजल्ट्स हैं वो हैं। किसी यूनिवर्सिटी पे क्लिक करो, for example University of Glasgow, वहाँ स्टूडेंट्स की लिस्ट आ जाएगी उनके कोर्स के नाम के साथ, उनकी बायो के इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी एंड फिर आप उनके आइकन पे क्लिक करके उनसे डायरेक्टली चैट कर सकते हो। So it's an amazing opportunity to get to know more about you know how things work here. वैसे तो ये वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करने वाला था कि इतनी इन्फॉर्मेशन आपके लिए सफिशिएंट होगी, बट you know काफ़ी स्टूडेंट्स काफ़ी वेग क्वेश्चंस पूछते हैं जिसका आंसर सामने वाला बंदा नहीं दे पाता कि ये यूनिवर्सिटी अच्छी है या बुरी, ठीक है, या फिर आपका एक्सपीरियंस अभी तक कैसा रहा है। तो ये बहुत ज़्यादा वेग और बहुत ज़्यादा ब्रॉड क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो इससे बेटर है आप काफ़ी स्पेसिफिक क्वेश्चंस पूछो। तो कुछ क्वेश्चंस के मैं आपको एग्जांपल दूंगा जो आप क्वेश्चंस पूछ सकते हो ताकि आपको लगे, पता चले कि इस तरह के क्वेश्चंस आपको किसी स्टूडेंट से पूछने चाहिए एंड इनके बेसिस पे आप और क्वेश्चन सोच सकते हो जो आपको पूछने चाहिए जिससे आपको ज़्यादा नॉलेज मिले। सो, पहला क्वेश्चन हो सकता है how practical is the curriculum of the program, is it more on a theoretical side? ठीक है, तो एक क्वेश्चन आप ये पूछ सकते हो। Second question, do you get to work on case studies on real client projects और इज इट मोर थियोरेटिकल? ये एक वेरिएशन होगी फर्स्ट क्वेश्चन की। ठीक है, third question, how good is the faculty, are professors easily approachable? Third question. Fourth question, how does careers team of this business school और यूनिवर्सिटी हेल्प स्टूडेंट्स? ठीक है, ये एक और क्वेश्चन हो गया। Next question, are you satisfied with the program? अगर खाली आप ये पूछते हो तो ये ब्रॉड है। इसके बाद आपको एक और सेंटेंस जोड़ना होगा जो इसको एक बेटर क्वेश्चन बना देगा, जो कि है can you list anything that you would like to improve about this program. ठीक है, सो, uh, इससे जो स्टूडेंट होगा अगर उसको लगता है इस प्रोग्राम में कोई कमी है या फिर ये चीज़ बेटर हो सकती थी तो वो आपको बता देगा, ताकि आपको थोड़ी शॉर्ट कमिंग्स भी पता चले कि स्टूडेंट्स uh, क्या मिस कर रहे हैं इस प्रोग्राम में। एंड उसके बाद what are the employability prospects of students who have completed the program, what kind of job roles can I apply for after finishing this program. तो एक तरह से आप एम्प्लॉयबिलिटी प्रॉस्पेक्ट्स पूछ रहे हो इस प्रोग्राम के, एंड उसके बाद ये भी पूछ रहे हो कि ये मास्टर्स करने के बाद मैं किन तरह की जॉब रोल्स के लिए अप्लाई कर सकता हूँ, ताकि आपको थोड़ा यू नो एम्प्लॉयबिलिटी प्रॉस्पेक्ट्स पे क्लैरिटी मिले। Uh, तो ऐसे करके आप कुछ क्वेश्चंस पूछ सकते हो। यही आपको बताना था। आई होप uh, इस वीडियो में आपको कुछ क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन मिली होगी। एंड लेट मी नो अगर uh, आपका एक्सपीरियंस अच्छा रहता है, अगर आपको यहाँ से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती है, और अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे और टॉपिक्स पे वीडियो बनाऊँ जिससे आपकी जो जर्नी है आने से पहले वो भी थोड़ी बेटर होए, uh, तो मेरे को बताना कमेंट्स में। Thanks a lot for watching this video. Don't forget to subscribe to my channel. Thanks again. See you, all the best, bye.